अब तो बस आपके दरबार से ही न्याय की उम्मीद है रानी साहिबा। शायद ये उम्मीद गांव वासियों के जीवन को बचा ले।
पार्वती भाई साहब, सेवकों से कहकर आज रात के लिए राधिका की रहने की व्यवस्था सेवक कक्ष में करवा दीजिए। जी, मैं छोटे सूबेदार जी से कहकर कल दरबार में ये मुद्दा उठाऊंगी। हे देवी आई, हम बाहरी शत्रुओं के साथ लड़ने में इतने व्यस्त हैं कि हम भूल गए थे कि हमारे अपने लोगों की मानसिकता ही हमें अंदर से खोखला कर रही है। इसका एहसास दिलाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद देवी। देवी आई चना।
उदो उदो। खंडेराव, क्या आप हमसे अभी भी नाराज हैं?
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं गुनुजी बाबूजी? आपने हमारी जान बचाई, जिस तरह से आपने हमारी रक्षा की, हम आपके ऋणी हैं, कृतज्ञ हैं। और बताइए, कोई कृतज्ञ होकर नाराज कैसे हो सकता है भला?
तो क्या हम आपसे कुछ मांग सकते हैं?
कहिए।
एक बार दरबार के कार्य में हमारी भागीदारी पर पुनः विचार कीजिए। जो भी गलती हमसे हुई है उसका प्रायश्चित कर चुके हैं हम। मालवा के प्रति, आपके प्रति अपनी निष्ठा साबित कर दी है हमने। अगर आप
आप समझ रहे हैं बाबूजी, इसमें कोई दोहराए नहीं। आप भी समझिए कि हमारी भी कुछ सीमाएं हैं। दरबार में आपकी नियुक्ति और दरबार के कार्यों में आपकी भागीदारी, इस पर हम नहीं, अहिल्या फैसला लेगी गुरुजी बाबूजी। और वैसे भी बाबा साहेब के वापस लौट के आ जाने तक इस विषय पर हम कोई विचार विमर्श नहीं कर सकते।
जी।
अब आप देखिएगा बाबूजी, दूसरा चरण हमारा होगा।
छोटे सूबेदार जी, ये आप क्या पी रहे हैं?
आयुर्वेदिक दूध है, कमाल की चीज है गुरुजी बाबूजी। इसे पीकर हमारे शरीर में एक अजीब सी स्फूर्ति आ जाती है। कमाल की गुट्टी तैयार की है नीमा जी ने, अति विशिष्ट गुण है इसके। आप पीकर देखिए।
आप ठीक तो है ना?
क्या हुआ?
आई, पता नहीं अचानक से इन्हें क्या हुआ, अचानक इनको बहुत दर्द होने लगा। आई, आप इन्हें देखिए, मैं वैद्य जी को बुला के लाती हूँ।
नहीं नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं है। तुम एक काम करो, नेमा जी को बुला के लाओ जल्दी।
जी।
हुआ क्या है जावेद साहब आपको?
वो खंडेराव ने, उसने हमें जो से नेमा जी ने गुट्टी दी थी वो पीने के लिए मजबूर किया। बस सासू भाई उसी की वजह से बहुत ज्यादा।
और आपने पी ली? इतना तो समझना चाहिए ना आपको। चलिए वैद्य जी के पास चलते हैं।
नहीं सासू भाई, वैद्य के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर हम वैद्य के पास गए तो हमारा सारा राज खुल जाएगा। मैं ठीक हो जाऊंगा। वो नेमा जी आ रहे हैं ना, सब ठीक हो जाएगा।
क्या ठीक हो जाएगा जावेद साहब? आपको पता है ना वो बूटी लेने से आपने कितना बड़ा जोखिम उठाया है।
नेमा जी वो,
आप शांत रहिए, तभी आपको आराम मिलेगा। क्या तब तक आप रसोई से नींबू पानी ला सकते हैं?
जी।
आप घबराइएगा नहीं, अभी आपको ठीक कर देता हूँ, धैर्य रखिए।
थोड़ा सा आगे हो जाइए।
अगर ये गुटी इतनी घातक है, इतनी तेजी से शरीर पर इसका असर पहुंचता है, तो खंडेराव को अब तक कुछ क्यों नहीं हुआ? उन पर असर क्यों नहीं हुआ?
ये गुट्टी घातक है, लेकिन छोटे सूबेदार जी का शरीर कसरती है और शरीर एक इमारत की तरह होता है। किसी भी इमारत को गिरने के लिए कितना समय लगेगा ये उस पर निर्भर करता है कि उसकी नींव कितनी मजबूत है। और छोटे सूबेदार जी तो मालवा के होने वाले भावी राजा है। वो जो खुराक लेते हैं उससे उनका उतना शक्तिशाली होना कोई आश्चर्य की बात नहीं। इस गुट्टी से तो उनकी इमारत अभी हिलना शुरू हो गई है। इसका असर उन पे धीरे धीरे होगा और उनकी इमारत झट से गिर जाएगी। आपकी इमारत गिरते गिरते बच गई है। आइंदा इसका सेवन मत कीजिएगा, वरना मृत्यु और प्रेम इन दोनों में ढाई अक्षर होते हैं। मृत्यु शतरंज के घोड़े की तरह ढाई घर चलेगा और आप प्रेम से ढाई घड़ी में ढह जाओगे। समझ रहे हैं आप? ये गुट्टी सिर्फ छोटे सूबेदार जी के लिए है। आज्ञा चाहता हूँ।
सासूबाई, अब समझ में आया कि इसकी मात्रा कितनी खतरनाक है, लेकिन इससे खंडेराव को बहुत नुकसान पहुंचने वाला है।
वैसे मेवा जी में कहीं गुण है, कभी कभी गुण है उनमें। ढाई ढाई का सही गुणा गणित लगाया है उन्होंने।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.